AWANEESH TUTORIAL BRAND channel में एक बार आपका फिर से स्वागत है। देखिए, जैसा कि आप थंबनेल में देख रहे होंगे कि upsssc latest update today video exam result आज क्या है माजरा, चलिए इसको भी देखेंगे। दिसंबर माह में बन जाएंगे लेखपाल, मीन्स लेखपाल अभ्यर्थियों का लंबा इंतजार जो चल रहा था 2022 से, कहिए तो 2021 से, वो अब समाप्ति की ओर है। पेट एग्जाम 2023 रिजल्ट कब तक, चलिए इसको भी देखते हैं। आयोग में क्या चल रहा है इन दिनों भर्तियों को लेकर, उसको भी देखते हैं। तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करेंगे। चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको कोई भी अपडेट हो आप तक पहुंचती रहे। चलिए देखते हैं क्या है माजरा। आज शाम को जारी होगा परिणाम। आयोग द्वारा ग्राम विकास अधिकारी 2018 की पुनः परीक्षा का परिणाम आज जारी होने की सूचना है। दरअसल तमाम सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर वायरल खबर में दावा किया जा रहा है कि उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग द्वारा वीडियो एग्जाम 2018 का परिणाम आज शाम 4 बजे जारी कर दिया जाएगा। तो ये केवल एक अफवाह है और कुछ नहीं, क्योंकि आप इसको देखकर चिंतित न हो, इसलिए वीडियो मैंने रखा कि वीडियो री-एग्जाम का रिजल्ट जो है वो कब तक आएगा, अभी लास्ट में आपको अपडेट देते हैं। ये भी देखिए, video upsssc video re-exam result 2023 Uttar Pradesh अधीनस्थ सेवा चयन आयोग UPSSSC ने ग्राम विकास अधिकारी री परीक्षा 2018 वीडियो री एग्जाम 2018 के रिजल्ट को लेकर बड़ी घोषणा की है। दरअसल आयोग द्वारा ऐलान किया गया है कि वीडियो री एग्जाम 2018 का रिजल्ट आज ही जारी होगा, आज जारी हो जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि वीडियो री एग्जाम 2018 का आयोजन आयोग द्वारा बहुत पहले किया जा चुका है, लेकिन उसके बाद भी अभी तक रिजल्ट घोषित न होने से अभ्यर्थी काफ़ी परेशान हैं। तो ये केवल एक फेक न्यूज है, आप बिल्कुल श्योर रहें कि आज कोई रिजल्ट नहीं, केवल तरह तरह की ये वायरल खबरें हैं, इसलिए मैंने आपके समक्ष रखा। वीडियो री एग्जाम का रिजल्ट की बात करें तो नवंबर के आखिरी सप्ताह में तो कुछ उम्मीद की जा सकती है, नहीं तो आपके पेट एग्जाम के रिजल्ट से पहले पहले आपका आ जाएगा। वैसे दिसंबर में आप जो खबर मिल रही है उस खबर के अनुसार आपका दिसंबर में हर हाल में रिजल्ट आ जाएगा। ठीक है, क्योंकि लगभग कार्य पूरा हो चुका है। चलिए अगला देखते हैं, दिसंबर माह में बन जाएंगे लेखपाल। तो ये भी आप पेपर में देख चुके हैं कि जनवरी तक प्रदेश को मिल जाएंगे आठ हज़ार पचासी लेखपाल। यूपी ट्रिपल एस सी अभियान चलाकर कर रहा परिणाम जारी करने की तैयारी। ये कल की ही खबर है, कल मैंने वीडियो के माध्यम से सूचित भी किया था कि प्रदेश को जनवरी तक आठ हज़ार पचासी लेखपाल मिल जाएंगे। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग मुख्य परीक्षा के बाद अभियान चलाकर सत्ताईस हज़ार चार सौ तैंतीस अभ्यर्थियों का दस्तावेज सत्यापन की प्रक्रिया पूरी कर रहा है। आयोग के अनुसार इस समय पहली प्राथमिकता परिणाम जारी करना है। गौरतलब है कि राजस्व विभाग में लेखपाल के आठ हज़ार पचासी पदों पर चयन प्रक्रिया वर्ष 2022 में शुरू हुई थी। इसके लिए लिखित परीक्षा 31 जुलाई 2022 को आयोजित की गई थी। इसका परिणाम 2 मई 2023 को जारी किया गया। इसमें सत्ताईस हज़ार चार सौ पचपन अभ्यर्थियों का परिणाम जारी किया गया और इनमें से 22 अभ्यर्थियों को डिबार किया गया था और सत्ताईस हज़ार चार सौ तैंतीस अभ्यर्थियों का दस्तावेज सत्यापन मीन्स डीबी जो है उन्नीस सितंबर से शुरू किया गया। यूपी ट्रिपल एस सी के अध्यक्ष जो प्रवीण कुमार जी हैं, उन्होंने कहा कि जबकि क्षमता जो है 300 अभ्यर्थियों की डीबी कराने की है, लेकिन दो गुना मीन्स 700 अभ्यर्थियों की डीबी पर डे मीन्स एक मीटिंग में साढ़े तीन सौ, दूसरे मीटिंग में भी साढ़े तीन सौ की डीबी कराई जा रही है। और आयोग की प्राथमिकता है कि लेखपाल की डीबी समाप्त हो और उसके जस्ट तुरंत बाद दिसंबर के अंत तक या जनवरी के फर्स्ट वीक तक जो है परिणाम जारी कर दिया जाए। ठीक है, ये तो रही लेखपाल की बात। तो ये तो आप पक्का है नवंबर में 30 नवंबर तक डीबी आपकी चलनी है। 30 नवंबर को जैसे ही डीबी समाप्त होती है आपके रिजल्ट पर कार्य चालू हो जाएगा और रिजल्ट जो है आपके दिसंबर के आखिरी सप्ताह या जनवरी के फर्स्ट वीक में हर हाल में आ जाएगा। वहीं पेट एग्जाम 2023 का रिजल्ट कब तक, उस पर भी आयोग के अध्यक्ष जो है उनका तो कहना है कि यूपी ट्रिपल एस सी प्रारंभिक अर्हता परीक्षा पीईटी का परिणाम भी तैयार कराया जा रहा है। इसका आयोजन 28-29 अक्टूबर दो हज़ार तेईस को हुआ था। इसमें करीब 14 लाख अभ्यर्थी शामिल हुए और 6 नवंबर को प्रोविजनल आंसर की भी जारी कर दी गई और 15 नवंबर तक उस पर जो है आपत्ति मांगी गई। तो अध्यक्ष जी यूपी ट्रिपल एस सी के सचिव जो हैं अवनीश सक्सेना ने कहा है कि आपत्तियों का निस्तारण कर इस महीने के अंत या जनवरी के पहले सप्ताह तक परिणाम जारी कर देंगे। कहने का मतलब दिसंबर माह के अंत तक या जनवरी के फर्स्ट वीक। तो ऐसे आपको कंफर्म बताएं तो दिसंबर में तो पेट का रिजल्ट बहुत ही मुश्किल है, लेकिन जनवरी में पेट का रिजल्ट हर हाल में आ जाएगा, पेट एग्जाम 2023 का। तो ये पेट का हो गया। तो पेट एग्जाम का रिजल्ट जो है वह जनवरी में आप मान के चलिए। आयोग में क्या चल रहा है इस पर भी बात कर लेते हैं। तो आयोग की बात करें तो आयोग में इस समय जो शासन की तरफ से दबाव है उसके हिसाब से न कुछ तो 70 से 80 परसेंट भर्तियों को फाइनल करने का पूरा जोर चल रहा है कि हर हाल में जो पुरानी भर्तियां हैं उस पर कम से कम 70 से 80 फीसदी भर्तियों को हर हाल में फाइनल कर लिया जाए, जिसमें से लेखपाल भर्ती जो है प्रमुखता से देखी जा रही है और उसके बाद जो है मुख्य सेविका भर्ती परीक्षा परिणाम जारी करने की भी तैयारी है और साथ में वीडियो एग्जाम 2018 की जो परिणाम है वो भी दिसंबर में हर हाल में जारी करने की पूरी उम्मीद की जा रही है। इसके अलावा भी बहुत सारी भर्तियां हैं, जैसे ASO की है, उनके बारे में भी विचार विमर्श चल रहा है, उनके लिए कमेटी भी गठित हो गई है, हर हाल में फाइनल कर लिया जाएगा। तो ये सारी बातें हैं। आयोग में इस समय मौके पर लेखपाल की जो कि डीबी चल ही रही है और कोई दूसरा अतिरिक्त दबाव नहीं है। हाँ, लेकिन एक चीज़ ये भी चल रहा है, AGTA के विज्ञापन की बात की जा रही तो AGTA पर लगभग कार्य पूरा हो गया है। बस मामला ये है कि चूंकि कुछ नए पद अधियाचन तौर पर आए हुए हैं तो उन नए पदों को भी सम्मिलित किया जा रहा है, इस वजह से थोड़ा सा लेट लतीफ़ी देखने को मिल रही है। लेकिन उम्मीद है कि 20 नवंबर के बाद हर हाल में AGTA का विज्ञापन विथ सिलेबस आ जाएगा। तो ये सारी बातें हैं और कोई अपडेट मिलती है तो आपके साथ पुनः साझा करेंगे। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे UPSSSC से रिलेटेड कोई भी अपडेट हो वो आप तक पहुंचती रहे। Okay, thank you.